गुड इवनिंग एवरीवन, आप सभी का हमारे YouTube channel education tech support पर हार्दिक स्वागत है। इंग्लिश चैप्टर का आज वो टॉपिक है जिसका नाम है $gender. आज हम $gender के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए जानते हैं $gender के बारे में। $gender यानी कि लिंग, जिसको हिंदी में लिंग नाम से संबोधन किया जाता है, ये चार प्रकार के होते हैं। आपका नंबर एक मैस्कुलाइन $gender, जिसको हिंदी में पुल्लिंग कहते हैं। सेकंड आपका फेमिनाइन $gender, जिसको हिंदी में स्त्रीलिंग के नाम से जाना जाता है। तीसरा आपका कॉमन $gender, जिसको उभयलिंग के नाम से जानते हैं। और फोर्थ आपका यानी कि चौथा आपका न्यूट्रल $gender, जिसको नपुंसक लिंग के नाम से जाना जाता है। तो इसके बारे में आज हम आप लोगों को जानकारी देंगे। The word that denotes a male animal is said to be of the masculine gender. ऐसे शब्द जो पुरुष जात का बोध कराते हैं मैस्कुलाइन $gender कहलाते हैं। एग्जाम्पल में जैसे boy, lion, dog, brother, actor, hero, bull, Mohan इत्यादि। बॉय मीन्स होता है लड़का, लड़का जो कि एक पुरुष जात से बिलोंग करता है। लायन शेर जो भी एक पुरुष को संबोधन करता है। डॉग कुत्ता, ब्रदर भाई, एक्टर हीरो, हीरो भी एक पुरुष जाति को संबोधन करता है। बुल बैल वो भी एक पुरुष जाति को संबोधन करता है। मोहन, मोहन एक लड़का है यानी कि वो, वो भी एक पुरुष जाति को संबोधन करता है। तो ये जो सारे एग्जाम्पल उदाहरण है वो मैस्कुलाइन $gender के हैं, यानी कि पुल्लिंग के हैं, जो एक, अ, मेल सेक्स को संबोधन बोध कराता है और, अ, इसीलिए इसको मैस्कुलाइन $gender कहा जाता है। आसान भाषा में आप ये समझें कि वह अंग्रेजी के शब्द जो पुरुष जात का यानी कि मेल सेक्स का बोध कराते हैं यानी कि संबोधन कराते हैं, उनको हम मैस्कुलाइन $gender के नाम से जानते हैं। सेकंड है आपका फेमिनाइन $gender, जिसको हिंदी में स्त्रीलिंग के नाम से जाना जाता है। All word for female are feminine gender, यानी कि ऐसे शब्द जो स्त्री जात का बोध कराते हैं उनको हम फेमिनाइन $gender के नाम से जानते हैं।
एग्जाम्पल में जैसे गर्ल लड़की, वुमेन स्त्री, लास लड़की, हेन मुर्गी, क्वीन रानी, लेडी महिला, सिस्टर बहन, विंडो विधवा। ये सब आपके ये जो अंग्रेजी के वर्ड है, जो शब्द है, वो आपको स्त्री जात का बोध कराते हैं, इसलिए ये फेमिनाइन $gender के अंतर्गत आएंगे। The word that denote either a male or a female is said to be of the common gender. अंग्रेजी के ऐसे शब्द जो पुरुष तथा स्त्री दोनों का बोध कराते हैं, यानी कि दोनों का संबोधन करवाते हैं, उनको हम कॉमन $gender के नाम से जानते हैं। कॉमन $gender के उदाहरण है doctor, student, friend, parents, baby, infant, writer, singer, sheep, guest. Common gender यानी कि उभयनिष्ठ लिंग का मतलब होता है कि दोनों में ऐसा शब्द जो पुरुष और स्त्री दोनों में प्रयोग होता है। जैसे डॉक्टर, डॉक्टर जो होता है वो स्त्री के लिए भी प्रयोग किया जाता है और पुरुष के लिए भी प्रयोग किया जाता है। फ्रेंड, ये मेल के लिए भी प्रयोग किया जाता है और फीमेल के लिए भी प्रयोग किया जाता है। और आपका हो गया पेरेंट्स, पेरेंट्स यानी कि माता पिता, दोनों के लिए ये शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो इन शब्दों को हम कॉमन $gender के अंतर्गत रखते हैं या कॉमन $gender के से संबंधित जानते हैं। The word that denotes an object without life is called to be of the neuter gender. ऐसे शब्द जो निर्जीव पदार्थ का बोध कराते हैं उनको न्यूटर $gender के नाम से जाना जाता है, यानी कि नॉन लिविंग थिंग्स, यानी कि जिसमें जान नहीं होता, यानी कि वो निर्जीव होते हैं। ऐसे शब्दों का बोध कराने वाले शब्दों को न्यूटर $gender के नाम से जाना जाता है।
न्यूटर $gender के उदाहरण हैं fan, chair, bag, ball, book, pen, garden, wood, oil, honesty, army, bench. Insect में आप आ जाएंगे तो आपके इंसेक्ट हो जाएंगे जो कीड़े मकोड़े हैं, उनके सारे नाम जो होते हैं वो न्यूटर $gender में रखे जाते हैं। तो ये थे न्यूटर $gender के उदाहरण। तो हमारा यह वीडियो आप सभी लोगों को कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताएं। और आप लोगों से अनुरोध है कि अगर यह हमारा वीडियो आप सभी को पसंद है तो, तो आप अपने मित्रों दोस्तों में हमारे इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चूँकि एक वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है, समय लगता है, ताकि हम कुछ बेहतर करें, आप लोगों को कुछ अच्छा दें। आप लोगों से कोई शुल्क वगैरह नहीं लिया जा रहा है, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि ऐसी ही जानकारी भरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे और जानकारी हम देते रहें। तो हमारा यह वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें ज़रूर बताएं। शुभ रात्रि, जय हिंद।